सुप्रभात बच्चों, जैसा कि आप जान रहे हैं, आपकी कक्षाओं में इस समय व्याकरण की कक्षाएँ चल रही हैं। तो व्याकरण में बच्चों, हमने अभी तक आपको समास के बारे में बताया है, जिसमें हमने अव्ययी भाव, तत्पुरुष और कर्मधारय समास तक बताया है। कर्मधारय समास में हमने आपको जो पिछले वीडियो में बताया है, विशेषण विशेष्य कर्मधारय तक, अब हम उसी के आगे कंटिन्यू करते हैं। पहला था विशेषण विशेष्य कर्मधारय, उसके बाद देखिए उपमानोपमेय कर्मधारय। बच्चों, घनः इव श्यामः इति, यानी घन जैसा श्याम, मतलब घनश्याम। कुसुमम इव कोमलम इति, यानी कुसुम जैसा कोमल, मतलब कुसुम कोमलम। चंद्रः इव मुखम, चंद्रमा के जैसा मुख, तो ये हुआ चंद्रमुखम। शैल इव उन्नतः इति, मतलब शैल यानी पर्वत के समान उन्नत है जो, शैलोन्नतः। वज्रम इव कठोरम इति, वज्र के समान कठोर है जो, मतलब वज्र कठोरम। तो ये उपमानोपमेय कर्मधारय हुआ। अब इसकी तीसरी जो पॉइंट है वो देखिए, उपमानो उत्तर पद कर्मधारयः। इसका पुरुषः व्याघ्रः इव, व्याघ्र के जैसा वीर पुरुष, पुरुष व्याघ्रः। पुरुषः सिंहः इव, सिंह के जैसा वीर पुरुष, पुरुष सिंहः। पुरुषः ऋषभः इव, ऋषभ यानी सांड के जैसा पुरुष, पुरुष शरभः। करः किसलयम इव, नव पल्लव के जैसा हाथ, कर किसलयम। मुखम कमलम इव, यानी कमल के समान मुख, मुख कमलम। पुरुषः नागः इव, नाग के जैसा पुरुष, मतलब पुरुष नागः। चौथा इसका देखिए, अवधारण पूर्व पद कर्मधारयः। विशेषण विशेष्य समस्यते अत्र अवधारणार्थं द्योतयितुं विग्रहवाक्ये विशेषणात् परम एव शब्दः प्रयुज्यते। यथा विद्या एव धनम, विद्या ही धन है, विद्या धनम। गुरुः एव देवः, गुरु ही भगवान है, गुरुदेवः। तपः एव धनम, तप ही धन है, तपोधनम। वेदः एव सम्मत, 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 वेद ही सम्मत है, यानी वेद सम्मत। अब इनका अन्य उदाहरण भी हम देख लेते हैं।
इसका देखिए बच्चों, संस्कृत विग्रह, हिंदी विग्रह और समस्त पद। संस्कृत विग्रह है कृष्णाशौ कृष्णा, कृष्णाश्चासौ सर्पः, काला है जो सर्प, कृष्ण सर्पः। महांश्चासौ ऋषि, महान है जो ऋषि, महर्षि। महांश्चासौ देवः, महान है जो देव, महादेव। कमलम इव मुखम, कमल के समान है जो मुख, कमल मुखम। महती चासौ देवी, महान है जो देवी, महादेवी। महांश्चासौ मुनि, महान है जो मुनि, महामुनि। नीलम चतत कमलम, नीला है जो कमल, नील कमलम। ज्येष्ठ च यह पुत्रः, ज्येष्ठ है जो पुत्र, ज्येष्ठ पुत्र। ये हुआ बच्चों आपका कर्मधारय समास। तो अब तक हमने देखा अव्ययी भाव, तत्पुरुष और कर्मधारय समास के बारे में। अब आइए हम आते हैं अपने चौथे समास पर, जिसका नाम है द्विगु समास। संख्या पूर्वो द्विगुः इति पाणिनीय सूत्रानुसारं यदा कर्मधारय समासस्य पूर्वपदं संख्यावाची उत्तरपदांच संज्ञावाची भवति तदा सः द्विगु समासः कथ्यते। ठीक है। अयं समासः प्रायः समूहार्थैः भवति। समस्त पद सामान्यतया नपुंसक लिंग के एक वचन में अथवा स्त्रीलिंग के एक वचन में होता है। इसके विग्रह में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, जैसे संस्कृत विग्रह, हिंदी विग्रह और समस्त पद। देखिए, सप्तानाम दिनानाम समाहारः इति, यानी सात दिनों का समूह, सप्त दिनम, इसका समस्त पद है। संस्कृत विग्रह है त्रयाणाम भुवनानाम समाहारः। हिंदी विग्रह तीन भुवनों का समूह, समस्त पद त्रिभुवनम। पंचानाम पत्राणाम समाहारः इति, पांच पात्रों का समूह, पंचपात्रम। पंचानाम रात्रीणाम समाहारः इति, पांच रात्रियों का समूह, पंचरात्रम।
चतुराणाम युगानाम समाहारः इति चार युगों का समूह, चतुर्युगम। सप्तानाम ऋषीणाम समाहारः इति सात ऋषियों का समूह, सप्तर्षि। सप्तानाम अहनम समाहारः इति सात दिनों का समूह, यानी सप्ताह, सप्त अहन अहन मतलब दिन। कुत्रचित द्विगु समासः स्त्रीलिंगे अपि भवति। जैसे कहीं कहीं पर द्विगु समास स्त्रीलिंग भी होता है, जैसे पंचानाम वटानाम समाहारः इति, पाँच वटों का समूह पंचवटी। अष्टानाम अध्यायानाम समारह समाहारः इति, आठ अध्यायों का समूह अष्टाध्यायी। त्रयाणाम लोकानाम समाहारः इति, तीन लोकों का समूह त्रिलोकम। सप्तानाम शतानाम समाहारः इति, सात सौ का समूह सप्तशती। शतानाम आब्दानाम समाहारः इति, सौ वर्षों का समूह शताब्दी। त्रयाणाम फलानाम समाहारः इति, तीन फलों का समूह त्रिफला। तो ये हो गए स्त्रीलिंग के द्विगु समास के उदाहरण। ठीक, तो हमने देखा पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों में। अब आइए हम आते हैं अपने पांचवें समास पर, जिसका नाम है बहुव्रीहि समास। समासे यदा अन्य पदस्य समासे यदा अन्य पदार्थस्य प्रधानता भवति तदा सः बहुव्रीहि समासः कथ्यते। अर्थात अस्मिन् समासे न तु पूर्व पदार्थस्य प्रधानता भवति, न हि उत्तर पदार्थस्य, प्रत्युतः द्वौ अपि पदार्थौ मिलित्वा अन्य पदार्थस्य बोधं कारयतः। समस्त पदस्य प्रयोगः अन्य पदार्थस्य विशेषण रूपेण भवति। यथा पीतम् अम्बरं यस्य सः पीताम्बरं विष्णुः। अत्र पीतं तथा च अम्बरम् इत्यनयोः पदयोः अर्थस्य प्रधानता नास्ति, अर्थात पीला वस्त्र इत्यर्थस्य ग्रहणं न भवति। प्रत्युत उभौ पदार्थौ तो मिलित्वा अन्य पदार्थस्य अर्थः विष्णुः इत्यस्य बोधं कारयतः। <clears throat> अर्थात पीताम्बरः इति समस्त पद पदस्यार्थः विष्णुः अस्ति, अतएव अत्र बहुव्रीहि समासः अस्ति। यथा, अब इसको हिंदी में देखिए बच्चों, मैं समझा देती हूँ आपको।
समास में जब अन्य पदार्थ की प्रधानता होती है, तब वह बहुब्रीहि समास कहा जाता है। अर्थात इस समास में ना तो पूर्व पदार्थ की प्रधानता होती है और ना ही उत्तर पदार्थ की, बल्कि दोनों ही पदार्थ मिलकर अन्य पदार्थ का बोध कराते हैं। समस्त पद का प्रयोग अन्य पदार्थ के विशेषण रूप से होता है, जैसे पीतम अंबरम यस्य सह पीताम्बरम विष्णु। यहाँ पर पीतम और वैसे ही अंबर, इन दो, इन पदों के अर्थ की प्रधानता नहीं है, अर्थात पीला वस्त्र इस अर्थ का ग्रहण नहीं होता, अपितु दोनों पदार्थ मिलकर अन्य पदार्थ का, अर्थात पीताम्बरः, इस समस्त पद का अर्थ विष्णु है। अतः यहाँ बहुब्रीहि समास है। समझ में आया बच्चों? बहुब्रीहि समास का क्या होता है कि जिस, हमें पता है कि हर समास में दो पद होते हैं, उत्तर और प्रथम और उत्तर पद। तो किसी में प्रथम पद प्रधान होता है, किसी में उत्तर पद प्रधान होता है, लेकिन बहुब्रीहि समास में ना ही प्रथम पद प्रधान होता है ना ही उत्तर पद, बल्कि इन दोनों के मेल से एक तृतीय तीसरी चीज जो सामने आती है उसकी प्रधानता होती है, यानी अन्य पद की प्रधानता होती है। तो इस प्रकार देखिए वहां पर बहुब्रीहि समास होता है। इसके कुछ उदाहरण देखते हैं, जैसे ये तीन प्रकार के सम, बहुब्रीहि समास हैं। पहला है समानाधिकरण बहुब्रीहि, दूसरा व्यधिकरण बहुब्रीहि और तीसरा तुल्य योगे बहुब्रीहि। तो बच्चों, आज आप लोग इतने जो चीज़ें पढ़ाई गई हैं उसको ध्यानपूर्वक पढ़िए, लिखिए, समझिए और कुछ समझ में ना आने पर मुझसे पूछिए। लिखित सामग्री मैं आपको भेज रही हूँ। धन्यवाद।